नमस्कार दोस्तों, उत्कर्ष की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान जिला दर्शन में आज हम पाली जिले के बारे में अध्ययन करेंगे। देखिएगा, जो राजस्थान का जिला है पाली, इस पाली का नाम पाली क्यों पड़ा, इस पाली का प्राचीन नाम क्या मिलता है? दोस्तों, सबसे पहले पाली मारवाड़ का सबसे प्राचीन नगर रहा है। पाली पालीवाल ब्राह्मणों के कारण ये पाली कहलाया। इसका प्राचीन नाम पाली का मिलती है। और मारवाड़ में राठौड़ वंश ने शासन किया है और राठौड़ वंश की जो प्रथम राजधानी थी वो प्रथम राजधानी पाली ही बनी थी। देखिएगा पाली का ऐतिहासिक महत्व है। सबसे पहले पाली का जो प्राचीन नाम मिलता है वो पाली का प्राचीन नाम क्या मिलता है? पाली का प्राचीन नाम मिलता है पाली का। पाली का जो प्राचीन नाम मिलता है वो पा, पाली का प्राचीन नाम क्या मिलता है? पाली का पाली का प्राचीन नाम मिलता है। ये पालीवाल ब्राह्मणों के कारण ये पाली कहलाया था। और ये जो पाली है ये पाली किस नदी के किनारे है बसा हुआ? बांडी नदी के किनारे। जो पाली नगर है ये पाली नगर किस नदी के किनारे? बांडी नदी के किनारे। तीसरा, ये पालीवाल ब्राह्मणों के कारण पाली कहलाया। पालीवाल ब्राह्मणों के कारण, पालीवाल ब्राह्मणों के कारण यह पाली कहलाया। यह पालीवाल ब्राह्मणों के कारण ये क्या कहलाया? पालीवाल ब्राह्मण पालीवाल ब्राह्मणों के कारण यह नगर क्या कहलाया? पाली कहलाया। पाली नगर किस नदी के किनारे? बांडी नदी के किनारे। और पाली का जो प्राचीन नाम मिलता है वो पाली का प्राचीन नाम क्या मिलता है? पाली का मिलता है। देखिएगा, मारवाड़, मारवाड़ पर जिस वंश ने शासन किया उस वंश का नाम क्या है? एक राज्य जिसका नाम है मारवाड़ राज्य या फिर जोधपुर राज्य या फिर कौन सा वंश? राठौड़ वंश। और मारवाड़ के राठौड़ वंश, मारवाड़ में राठौड़ वंश ने शासन किया। यदि हम इस राठौड़ वंश का इतिहास देखें तो राठौड़ वंश की जो स्थापना की गई वो रावसिंह के द्वारा की गई थी मारवाड़ में। रावसिंह ने मारवाड़ में राठौड़ वंश की स्थापना की। रावसिंह ने मारवाड़ में राठौड़ वंश की स्थापना की और रावसिंह ने अपने राज्य की प्रथम राजधानी यानी रावसिंह ने प्रथम राजधानी पाली को बनाया था। प्रथम राजधानी किसको बनाया? पाली को बनाया। यानी मारवाड़ के राठौड़ वंश की जो प्रथम राजधानी है वो प्रथम राजधानी क्या है? पाली है। और ये पालीवाल ब्राह्मणों के कारण ये क्या कहलाया? पाली कहलाया था। रावसिंह सतराम के पुत्र थे और जयचंद गढ़वाल जो कन्नौज का शासक था उसके पुत्र हुआ करते थे। अपने चंदावर का युद्ध होता है दोस्तों, इससे पहले देखें तो एक युद्ध होता है जिसका नाम है तराइन का पहला युद्ध, जिसमें पृथ्वीराज चौहान तृतीय की विजय हुई और मोहम्मद गोरी की हार हुई। तराइन का दूसरा युद्ध, मोहम्मद गोरी ने इस युद्ध का पासा पलट दिया था और इस युद्ध में मोहम्मद गोरी विजयी बना और पृथ्वीराज चौहान तृतीय की हार हुई। इन दोनों युद्धों में मोहम्मद गोरी की सहायता कन्नौज के शासक जयचंद गढ़वाल ने की थी और उसके बाद में मोहम्मद गोरी ने जयचंद गढ़वाल पर भी आक्रमण कर दिया और एक युद्ध लड़ा। उस युद्ध को कहा जाता है चंदावर का युद्ध। और चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने चंदा कन्नौज का तहस नहस कर दिया और जयचंद गढ़वाल वीरगति को प्राप्त हुआ। जयचंद गढ़वाल का पुत्र राव सिंह कन्नौज से आ जाता मारवाड़, और जब मारवाड़ में आता है तब पाली के पालीवाल ब्राह्मण जो मेर जाति के लोगों से परेशान थे और राव सिंह से सहायता मांगते हैं। राव सिंह अपने गोत्र की निवृत्ति प्राप्त करने के लिए द्वारिका की यात्रा करता है और वापस आते समय पाली के पालीवाल ब्राह्मणों के लिए एक युद्ध लड़ता है मेर जाति के विरुद्ध। और इस युद्ध को कहा, क्या कहा जाता है? इस युद्ध को कहा जाता है लाखा भंवर या लाखा झंवर का युद्ध। लाखा झंवर का युद्ध कहा जाता है। तो लाखा झंवर का युद्ध भी पाली जिले में लड़ा गया था। लाखा झंवर का युद्ध, यह युद्ध हुआ था सन बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। ये युद्ध जिस स्थान पर हुआ उस स्थान का नाम है बिट्ठू गांव। जो बिट्ठू गांव है, ये बिट्ठू गांव कहां पर है? पाली में। बिट्ठू गांव कहां पर है? पाली जिले का एक गांव है जिसका नाम है बिट्ठू गांव। ये युद्ध किस किस के मध्य हुआ था? ये युद्ध हुआ था रावसिया और सामने थे मेर जाति के लोग। रावसिया और मेर मेर जाति के लोगों के साथ, मेर जाति के मध्य हुआ। देखिएगा, रावसिया ने ये जो युद्ध लड़ा था, ये युद्ध पाली के पालीवाल ब्राह्मणों के लिए लड़ा था। यानी इनके साथ में जो रावसिया के साथ में जो ब्राह्मण थे वो कौन से ब्राह्मण थे? पालीवाल ब्राह्मण थे। पालीवाल ब्राह्मणों की रक्षा करने के लिए, यानी पालीवाल ब्राह्मण जो परेशान थे वो परेशान किससे थे? मेर जाति के लोगों से परेशान थे, इसलिए ये युद्ध लड़ा गया। कहा ऐसा जाता है कि इस युद्ध में लाखों ब्राह्मण मौत के घाट उतर गए। इस युद्ध में लाखों ब्राह्मण, पालीवाल ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए, इसीलिए इस युद्ध का नाम क्या पड़ा? लाखा झंवर का युद्ध पड़ा। यानी लाखों ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए, लाखों ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए।
लाखों ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए। कौन से युद्ध में? लाखा झंवर के युद्ध में। इसीलिए इस युद्ध का नाम क्या पड़ा? लाखा झंवर का युद्ध पड़ा। और एक महत्वपूर्ण तथ्य यह भी है कि इस युद्ध में देखिएगा लाखों ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए थे। अब ब्राह्मण गले में जनेऊ धारण करते हैं और ब्राह्मणों की जो पत्नियां थी उनके हाथों में सफेद रंग की चूड़ियां पहन रखी थी। जब इन ब्राह्मणों का अंतिम संस्कार किया गया तब उनके जनेऊ को उतारा गया था और उनकी जो पत्नियां थी वो उनके साथ में सती हो गई। तो ब्राह्मणों के गलों से जनेऊ उतारी गई और जो पत्नियां जो, जो भी इनके साथ में सती हुई उन्होंने अपने हाथों की सफेद चूड़ियों को उतारा था। कहते हैं कि बाद में सफेद चूड़ियां और जनेऊ का ढेर लग गया था। अब देख आप अनुमान लगा सकते हैं इसमें कितने लोग वीरगति को प्राप्त हुए। फिर उस जनेऊ से और उन सफेद चूड़ियों से एक ढेर लग गया, उस ढेर को वर्तमान में कहा जाता धोला चबूतरा। कौन सा चबूतरा? धोला चबूतरा। ये इसी युद्ध की स्मृति में ये धोला चबूतरा बना था। ये धोला चबूतरा वर्तमान में कहां है? बिट्ठू गांव पाली में है। धोला चबूतरा बिट्ठू गांव में पाली में। बिट्ठू गांव कहां पर है? पाली में। यहां पर है क्या? यहां पर एक तो है जनेऊ, जनेऊ वे सफेद चूड़ियों का ढेर, जनेऊ वे सफेद चूड़ियों का ढेर, जनेऊ वे सफेद चूड़ियों का यहां पर ढेर लगा हुआ है। ये जैन धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल माना जाता है, यानी किस सॉरी ब्राह्मणों का यह पवित्र स्थान माना जाता है। कौन से ब्राह्मणों का? पालीवाल ब्राह्मणों का। इस युद्ध में ये जो राव सिंह थे, ये राव सिंह भी वीरगति को प्राप्त हो गए थे। फिर बनाया गया राव सिंह का स्मारक। जो राव सिंह का स्मारक है, देखिएगा, जो राव सिंह का स्मारक है, ये राव सिंह का स्मारक भी पाली जिले के बिट्ठू गांव में, बिट्ठू गांव में। यहां पर राव सिंह का लेख भी है, राव सिंह का लेख यहां पर क्या है? राव सिंह का लेख भी है। किसके, किसने लगवाया था? रानी पार्वती द्वारा लगवाया गया, रानी पार्वती द्वारा लिखित, यानी रानी पार्वती ने यह लेख लिखवाया था। यहां राव सिंह की अश्वारोही प्रतिमा है, राव सिंह की अश्वारोही प्रतिमा।
राव सिंह की अश्वारोही प्रतिमा है। कौन से गांव में? बिट्ठू गांव में। ये देखिएगा दोस्तों, इस प्रकार ऐतिहासिक महत्व है किस जिले का? पाली जिले का। एक बार फिर से समझिएगा, पाली जिले का जो प्राचीन नाम मिलता है वो प्राचीन नाम मिलता है पाली का। पाली जिले का जो प्राचीन नाम है वो प्राचीन नाम क्या है? पाली का। किस नदी के किनारे? बांडी नदी के किनारे ये नगर बसा है। पालीवाल ब्राह्मणों की नगरी थी, पालीवाल ब्राह्मणों की ये उत्पत्ति का केंद्र था, इसीलिए ये नगर पाली कहलाया। मारवाड़ राज्य, मारवाड़ राज्य पर जिस वंश ने शासन किया उस वंश का नाम है राठौड़ वंश। राठौड़ वंश की स्थापना रावसिया के द्वारा की गई और रावसिया ने अपने राज्य की जो प्रथम राजधानी बनाया था वो प्रथम राजधानी किसको बनाया? पाली को बनाया। इस प्रकार कह सकते हैं मारवाड़ का जो सबसे प्राचीन नगर है वो सबसे प्राचीन नगर है पाली। रावसिया ने पाली के ब्राह्मणों की रक्षा करने के लिए मेर जाति के विरुद्ध युद्ध लड़ा। किसकी सहायता के लिए? पाली के पालीवाल ब्राह्मणों के लिए। यह युद्ध बिट्ठू गांव में लड़ा गया जो पाली जिले में है, सन बारह सौ तिहत्तर में। और इस युद्ध में लाखों ब्राह्मण वीरगति को प्राप्त हुए थे और उनके गले की जैनव और उनकी जो पत्नियां थी उन पत्नियों ने सफेद चूड़ियां उतार कर उनके साथ में सती हुई और वहां पर एक चबूतरे का निर्माण हुआ, उसे क्या कहा जाता है? इतिहास में धोला चबूतरा कहा गया। रावसिया का स्मारक, रावसिया का स्मारक बन रखा है पाली जिले के बिट्ठू गांव में और यहाँ पर रावसिया का लेख भी है जो इनकी रानी ने लिखवाया था। और यहाँ घोड़े पर सवार रावसिया की कैसी प्रतिमा है? प्रतिमा अश्वारोही प्रतिमा है। अब देखिएगा जो पाली जिला है, इस पाली जिले में और क्या क्या है? पाली जिले में पंचतीर्थ, देखिएगा एक स्थान मिलेगा आपको जिसको कहा जाता है पंचतीर्थ। पाली जिले के बारे में कहा जाता जैन धर्म की प्रमुख स्थली रही है। जैन धर्म की प्रमुख स्थली जो पाली जिला है वो पाली जिला जैन धर्म की प्रमुख स्थली रहा है। जैन धर्म के बड़े बड़े पांच तीर्थ है पाली जिले में। तो कौन से जिले में? पाली जिले में, पाली जिले में जैन धर्म के, जैन धर्म के पांच तीर्थों को, पांच तीर्थों को पंचतीर्थ कहा जाता है। पांच तीर्थों को क्या कहा जाता है? पंचतीर्थ कहा जाता है। ये पांच स्थान या पांच तीर्थ स्थल है कौन कौन से? तो देखिएगा, एक तो है वरकाना, एक तो स्थान है जिसका नाम क्या है? वरकाना, इसको कहा जाता है पंचतीर्थ। वरकाना का महत्व क्या है दोस्तों? वरकाना है क्या? वरकाना के बारे में कहा जाता है यहां पर एक प्राचीन, यहां पर भगवान पार्श्वनाथ, यहां पर देखिएगा, यहां पर भगवान पार्श्वनाथ, भगवान पार्श्वनाथ का प्राचीन जैन मंदिर है, प्राचीन जैन मंदिर है। यहां पर भगवान पार्श्वनाथ का प्राचीन जैन मंदिर है। इसके अलावा आप यह भी याद रखिएगा, यहां पर एक सूर्य मंदिर भी है, वरकाना का सूर्य मंदिर पाली में। यदि आपसे पूछे वरकाना का सूर्य मंदिर कहां पर है, तो पाली में वरकाना। इसको पाली जिले में जो पांच जैन धर्म के बड़े बड़े तीर्थ स्थल है उनमें इनको गिना जाता है। नंबर दो देखिएगा, पाली जिले का तीर्थ स्थल नंबर दो जिसका नाम है नारलोई या नारलाई, नारलाई। देखिएगा जो नारलाई है वो जैन धर्म के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, यानी जैन धर्म के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध, जैन धर्म के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध। किसके लिए प्रसिद्ध है? जैन धर्म के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा स्थान? नारलोई स्थान। देखिएगा इस नारलोई में एक स्थान है जिसका नाम है गिरनार, गिरनार तीर्थ स्थल, गिरनार तीर्थ तीर्थ स्थल। यदि आपसे पूछे गिरनार तीर्थ तीर्थ स्थल कहां पर है, जो गिरनार तीर्थ स्थल है ये नारलाई स्थान में, यहां पर जैन धर्म के जो प्रमुख मंदिर है उन्हीं मंदिरों में एक भव्य मंदिर है जिसे कहा जाता है गिरनार तीर्थ स्थल। जो गिरनार तीर्थ स्थल है इसका महत्व यह है कि यहां पर गिरनार तीर्थ स्थल, यहां पर जो मंदिर है गिरनार में वो है नेमिनाथ का, नेमिनाथ की श्याम वर्णित प्रतिमा, नेमिनाथ की श्याम वर्णित प्रतिमा गिरनार में, नेमिनाथ की श्याम वर्णित प्रतिमा है। और साथ में यहां पर सह सावन तीर्थ स्थल भी है। गिरनार में एक स्थान है जिसका नाम क्या है? सह सावन, सह सावन तीर्थ, यह भी यहीं पर है। और यहां पर नेमी नेमी और रजुल के पद चिन्ह है, यानी नेमिनाथ और रजुल या राजुल के पद चिन्ह यहां पर क्या बन रखे हैं? पद चिन्ह बन रखे हैं। किस किस के? नेमी, नेमी और राजुल के। कौन से स्थान पर? तो इस स्थान का नाम है से सावन तीर्थ स्थल, जो गिरनार में ही है। गिरनार तीर्थ स्थल यहां पर भगवान नेमिनाथ, देखिएगा भगवान नेमिनाथ की श्याम वर्णित प्रतिमा है। और ये स्थान जो दोनों तीर्थ स्थल है वो कहां पर है? नार नारलाई। जो नारलाई स्थान है वो जैन धर्म के लिए प्रसिद्ध है, यानी जैन धर्म के मंदिरों के लिए ये स्थान क्या है, यहाँ का प्रसिद्ध है।
इसके अलावा नाडोल, देखिएगा जो नाडोल स्थान है वो भी जैन धर्म का एक तीर्थ स्थल माना जाता है। जैन धर्म के पंच तीर्थों में सम्मिलित होता है नाडोल। नाडोल नाडोल यहां पर भी अनेक क्या बन रखे हैं, जैन मंदिर बन रखे हैं। नाडोल का यदि हम इतिहास देखें तो नाडोल में चौहान वंश का भी शासन रहा है, यानी जो सोनगरा चौहान वंश थे, सोनगरा चौहान वंशों ने जो शासन किया है वो कहां पर किया है, नाडोल में किया है। नाडोल का जो महत्व है, यह महत्व यह है कि यहां पर अनेक जैन धर्म के मंदिर बन रखे हैं और सोनगरा चौहान वंश की राजधानी भी रहा है। सोनगरा चौहान वंश की राजधानी, सोनगरा चौहान वंश की क्या है, राजधानी रहा है। नंबर चार, मुछाला महादेव या मुछाला महावीर। मुछाला महावीर, मुछाला महावीर, जो मुछाला महावीर है कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में घाणे राव के निकट। देखिएगा कौन से अभ्यारण्य में, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य तीन जिलों में है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य अभ्यारण्य के घाणे राव के निकट, किसके निकट, घाणे राव के निकट मुछाला महावीर का मंदिर, मुछाला महावीर यानी यहां पर मूछे वाले स्वामी महावीर की मूर्ति है, महावीर स्वामी की मूर्ति है। और नंबर जो पांच है वो है रणकपुर जैन मंदिर। रणकपुर जैन मंदिर, जो रणकपुर जैन मंदिर है, ये जो पांच तीर्थ स्थल है इनको क्या कहा जाता है, पंच तीर्थ कहा जाता है। तो जो पाली जिला है ये पाली जिला जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ जैन धर्म के पांच बड़े बड़े तीर्थ स्थल है। कौन कौन से है देखिएगा, एक तो है वरकाणा। वरकाणा में एक सूर्य मंदिर भी है, नोट करके याद रखिएगा। वरकाणा में जो मंदिर है वो भगवान पार्श्वनाथ को समर्पित है। नारलाई, नारलाई के जो मंदिर है वो नेमिनाथ को समर्पित है। नाडोल के जो मंदिर है वो महावीर स्वामी को समर्पित। मुछाला महावीर ये महावीर स्वामी का मंदिर है। और रणकपुर जैन मंदिर ये आदिनाथ या ऋषभ देव को समर्पित है। ये जैन धर्म के जो बड़े बड़े पांच तीर्थ स्थल है वो कौन से जिले में है, पाली जिले में है। पाली जिले के ये पांच बड़े बड़े तीर्थ स्थल है दोस्तों। इसके अलावा पाली जिले के जो प्रमुख, पाली जिले में जो प्रमुख मेले लगते हैं वो प्रमुख मेले कौन कौन से भरते हैं, प्रमुख मेले पाली जिले में जो प्रमुख मेले भरते हैं, एक मेला है रणकपुर मेला। रणकपुर जैन मंदिर के बाहर या रणकपुर मंदिर में यह मेला भरता है। तो रणकपुर मेला कौन से मंदिर में, रणकपुर मंदिर में, रणकपुर जैन मंदिर सादड़ी गांव के निकट ये मंदिर बन रखा है। ये जो मेला है ये मेला दो दिनों तक बढ़ता है, फाल्गुन शुक्ल फाल्गुन शुक्ल चतुर्थी व पंचमी के दिन। एक वर्ष में कितनी बार? दो बार। मेले का नाम क्या है? रणकपुर मेला। दूसरा परशुराम महादेव, जो परशुराम महादेव का मंदिर बना हुआ है, गुफा बनी हुई है, परशुराम महादेव का मेला, मंदिर है परशुराम महादेव का, और उस मंदिर में बढ़ता है परशुराम महादेव, परशुराम महादेव मंदिर। इस मंदिर में यह मेला भरता है। मेले का नाम क्या है? परशुराम महादेव का मेला। परशुराम महादेव, देखिएगा पाली जिले में इस इस मंदिर के बारे में हम आगे जब पाली जिले के प्रमुख मंदिर पढ़ेंगे तब इनके बारे में हम विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। एक है चोटीला पीर का उर्स, चोटीला पीर का उर्स। जो चोटीला पीर का उर्स है वो देखिएगा पीर दुल्ले शाह की दरगाह है। पीर दुल्ले शाह को क्या कहा जाता है? चोटीला पीर कहा जाता है, और इनकी दरगाह में यह उर्स भरता है। उर्स का नाम क्या? चोटीला पीर का उर्स। इसके अलावा सोनाना खेतलाजी का मेला सोनाना गांव में भरता है। सोनाना खेतलाजी का मेला, जो सोनाना खेतलाजी का मेला है ये पाली जिले के कौन से गांव में? सोनाना गांव में। सोनाना गांव में यह मेला आयोजित होता है। मेले का नाम क्या है? सोनाना खेतलाजी का मेला। इसके अलावा पाली जिले की एक तहसील है जिसका नाम है बाली, बाली पशु मेला। बाली पशु मेला, जो बाली पशु मेला है ये एक जनवरी से सात जनवरी तक पशु मेला है ये। और कहां पर है? पाली जिले की कौन सी, पाली जिले की कौन सी तहसील? बाली तहसील। इसके अलावा यहां पर बिरांठिया रामदेव जी का मेला, जो बिरांठिया है वो बिरांठिया कहां पर है? पाली में है। बिरांठिया रामदेव मेला, लोक देवता रामदेव जी का मंदिर बन रखा है बिरांठिया में, और यहां पर यह मेला भरता है बिरांठिया। और बिरांठिया कहां पर है? पाली में। ये पाली जिले के प्रमुख छह क्या है मेले हैं। रणकपुर जैन मंदिर में जो मेला भरता है रणकपुर जैन मंदिर में रणकपुर मेला। परशुराम महादेव के मंदिर में परशुराम महादेव चोटीला पीर, चोटीला पीर कहा जाता पीर दुल्ले शाह को, इनकी दरगाह बनी हुई है वहां पर। सोनाना खेतला जी का सोनाना गांव में बाली पशु मेला, पाल, बाली तहसील में। और इसके अलावा बिराठिया में रामदेव जी का भव्य मंदिर बन रखा है और वहां पर ये प्रमुख क्या लगते हैं, मेले भरते हैं। अब देखिएगा पाली जिले के जो महत्वपूर्ण स्थान है, महत्वपूर्ण तथ्य है, उन तथ्यों के बारे में हम अध्ययन करते हैं। दोस्तों देखिएगा, अब पाली जिले के जो महत्वपूर्ण तथ्य है वो महत्वपूर्ण तथ्य कौन कौन से है? पाली जिले के महत्वपूर्ण तथ्य जो है वो महत्वपूर्ण तथ्य कौन कौन से है? सबसे पहले देखिएगा, पाली जिले का एक नगर है जिसका नाम है बंगड़ी नगर। जो बंगड़ी नगर है वो बंगड़ी नगर अपनी शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है। बंगड़ी नगर अपने बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि पाली जिले का कौन सा नगर या राजस्थान का कौन सा नगर बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है, उस नगर का नाम क्या है? बंगड़ी नगर। देखिएगा जो बंगड़ी नगर है वो पाली जिले में है और जो बेंगटी है, देखिएगा बेंगटी जोधपुर में, बेंगटी में लोक देवता हड़बूजी सांकला की समाधि है और हड़बूजी सांकला का बेंगटी नगर जोधपुर जिले में मंदिर भी बना हुआ है। जबकि पाली जिले का ये जो नगर है बंगड़ी नगर, ये शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है। कौन सी कला के लिए प्रसिद्ध? शिल्प कला के लिए या फिर बर्तनों के लिए प्रसिद्ध। बर्तनों के लिए प्रसिद्ध ये जो नगर है, ये नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा नगर है? बेंगटी नगर। दूसरा देखिएगा, पाली जिले में एक मंदिर बना हुआ है और इस मंदिर का नाम है कामेश्वर महादेव। ये एग्जाम में पूछ रखा है, राजस्थान में कामेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ है? कामेश्वर महादेव का मंदिर है आउवा में, और आउवा कहां पर है? पाली में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मारवाड़ का सबसे बड़ा विद्रोह का केंद्र रहा आउवा। ठाकुर खुशहाल सिंह के नेतृत्व में यहां पर क्या हुआ था? विद्रोह हुआ था और यह सबसे बड़ा नगर रहा है। इसके अलावा सत्य जो आउवा है, यहां पर सत्याग्रह उद्यान भी है। सत्याग्रह उद्यान, तो पाली जिले में सत्याग्रह उद्यान, सत्याग्रह उद्यान कहां पर है? आउवा में। सत्याग्रह उद्यान कहां पर है? आउवा में। दूसरा देखिएगा, पाली जिले का एक नगर है जिसका नाम है फालना। पाली जिले का एक नगर है जिसका नाम क्या है? फालना। फालना में देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर भी है। फालना को गेटवे ऑफ मुंबई अर्थात मिनी मुंबई भी कहा जाता है फालना को। और इसके अलावा इस फालना में छाता उद्योग प्रसिद्ध है। तो छाता उद्योग के लिए जो प्रसिद्ध है वो छाता उद्योग के लिए प्रसिद्ध क्या है? फालना। इस फालना में देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर भी है। देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर फालना में, देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर।
देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर कहां पर है? फालना में है। इसके अलावा फालना में इसे गेटवे ऑफ मुंबई या मुंबई, गेटवे ऑफ मुंबई या बंबई, या इसे मिनी मुंबई भी कहा जाता है, मिनी मुंबई भी कहा जाता है। गेटवे ऑफ बंबई या फिर मिनी बंबई या मुंबई कहा जाता है। किसको कहा जाता है? फालना को कहा जाता है। यहां पर जैन मंदिर बन, बना हुआ है और उस जैन मंदिर को कहा जाता है यह देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर है, यानी सोने से निर्मित है। और फालना किसके लिए प्रसिद्ध है? छाता उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। सत्याग्रह उद्यान देखिएगा, सत्याग्रह जो उद्यान है वो कहां पर है? आउवा में। और कामेश्वर महादेव का मंदिर जो बना हुआ है यह भी आउवा में है। और आउवा में सुगाली माता का मंदिर है। हाल ही में इस आउवा में देखिएगा, इस आउवा में सुगाली माता का मंदिर बना हुआ है। हाल ही में यहां पर सुगाली माता की जो मूलतः प्रतिमा थी वो वापस लाई गई। तो सुगाली माता का मंदिर, सुगाली माता का मंदिर कहां पर है? आउवा में। इसके अलावा पाली जिले का एक गांव है जिसका नाम है पादरला गांव। पाली जिले का एक गांव है जिसका नाम क्या है? पादरला गांव। इस पादरला गांव के बारे में कहा जाता तेरे ताली नृत्य। जो ये पादरला गांव है, ये पादरला गांव तेरे ताली नृत्य, तेरे ताली नृत्य की जन्मभूमि या जन्म स्थली। तेरे ताली नृत्य की जो जन्म स्थली पाली जिले का जिस गांव को तेरे ताली नृत्य की जन्म स्थली के रूप में जिस गांव को जाना जाता उस गांव का नाम क्या है? पादरला गांव। और इस पादरला गांव में ही भैरू सिंह की पत्नी जिसका नाम है मांगीबाई, मांगीबाई द्वारा यह नृत्य विकसित किया गया। मांगीबाई, तो मांगीबाई तेरे ताली नृत्य की नृत्यंगना है और इसका संबंध पाली जिले के कौन से गांव से है? तो पादरला गांव से इनका संबंध है। इसके अलावा देखिएगा महाराणा प्रताप के जो साथी थे, दुख के साथी थे भामाशाह। कर्नल जेम्स टोड ने इन्हें राजस्थान का कर्ण कहा है, मेवाड़ का उद्धारक कहा है, मेवाड़ का इनको रक्षक कहा जाता है। और जब महाराणा प्रताप के पास पैसे नहीं थे तब इडर राज्य के चूलिया गांव में भामाशाह ने इनको महाराणा प्रताप को बीस हजार स्वर्ण मुद्राएं दी थी। और इनकी जो जन्म स्थली है वो जन्म स्थली पाली है। तो भामाशाह की जन्म स्थली पाली, भामाशाह की जो जन्म स्थली है वो जन्म स्थली कहां पर है? पाली में है। भामाशाह की जन्म स्थली पाली में है। इसके अलावा देखिएगा परशुराम की जो गुफा है, प्राकृतिक गुफा, परशुराम की गुफा, जो परशुराम की गुफा में प्राकृतिक शिवलिंग है, प्राकृतिक शिवलिंग, प्राकृतिक शिवलिंग है और इसी कारण इसको क्या कहा जाता है? राजस्थान का अमरनाथ। राजस्थान का क्या कहा जाता है? अमरनाथ कहा जाता है। तो ये याद रखिएगा, परशुराम की गुफा में प्राकृतिक शिवलिंग है और अमरनाथ में बर्फ का प्राकृतिक शिवलिंग बनता है, इस कारण इनकी तुलना की जाती है। राजस्थान का अमरनाथ किसको कहा जाता है? परशुराम की गुफा में जो प्राकृतिक शिवलिंग है इसे राजस्थान का अमरनाथ कहा जाता है। भामाशाह महाराणा प्रताप के दुख के साथी, मेवाड़ का दानवीर, मेवाड़ का कर्ण, मेवाड़ का उद्धारक और इन्हें मेवाड़ का रक्षक कहा जाता है। इडर राज्य के चूलिया गांव में महाराणा प्रताप को बीस हजार स्वर्ण मुद्राएं दी थी और महाराणा प्रताप ने रामोजी की जगह अपना प्रधान दीवान भामाशाह को नियुक्त किया था। ये जैन धर्म, ये जो जिस धर्म के अनुयायी थे, जैन धर्म के व्यक्ति थे, अनुयायी थे, इनकी जो जन्म स्थली है वो जन्म स्थली क्या है? पाली है। इसके अलावा पाली जिले में पादरला गांव, जिसे तेरे ताली नृत्य की जन्म स्थली कहा जाता है और मांगीबाई का संबंध भी पादरला गांव से है। पाली जिले का बंगड़ी गांव शिल्प कला या बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है, शिल्प कला या बर्तनों के लिए प्रसिद्ध। कामेश्वर महादेव आउवा में है, सत्याग्रह उद्यान भी कहां पर है? आउवा में। यहां पर सुगाली माता का क्या बना हुआ? मंदिर बना हुआ है। छाता उद्योग, छाता उद्योग के लिए फालना प्रसिद्ध है और यहां पर देश का प्रथम स्वर्ण मंदिर भी है। गेटवे ऑफ बंबई या मुंबई या इसे मिनी मुंबई कहा जाता है। किसको कहा जाता है? फालना को कहा जाता है और फालना पाली जिले की एक तहसील है। इसके अलावा देखिएगा पाली जिले के जो प्रमुख मंदिर है वो प्रमुख मंदिर कौन कौन से है? सबसे पहले पाली जिले की जो पाली जिले का जो प्रमुख मंदिर है उस मंदिर का नाम है रणकपुर जैन मंदिर। रणकपुर जैन मंदिर, जो रणकपुर जैन मंदिर है, ये रणकपुर जैन मंदिर है कहां पर है? सादड़ी के निकट पाली में, सादड़ी के निकट पाली, रणकपुर जैन मंदिर सादड़ी के निकट पाली। इस मंदिर के बारे में, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? इस मंदिर का निर्माण करवाया था धर्णक शाह ने। इस मंदिर का निर्माण करवाया धर्णक शाह ने और धर्णक शाह को यह भूमि महाराणा कुंभा ने दान में दी थी और राणा द्वारा दान में दिए जाने के कारण यह मंदिर क्या कहलाया? रणकपुर कहलाया। वास्तुकार, इस मंदिर का वास्तुकार कौन है? इस मंदिर का वास्तुकार है देपाक। इस मंदिर का वास्तुकार कौन है? देपाक है। जो रणकपुर जैन मंदिर है, यह रणकपुर जैन मंदिर मगाई नदी के किनारे है।
मगाई नदी के किनारे और माद्री पर्वत पर, माद्री पर्वत पर, मगई नदी के किनारे और माग और माद्री पर्वत पर यह मंदिर बना हुआ है। इस मंदिर में कुल चौदह खंभे हैं। इस मंदिर में जो कुल खंभे हैं वो कुल खंभे कितने हैं? चौदह खंभों पर स्थित। यह मंदिर चौदह खंभों पर स्थित है और चौदह खंभों पर स्थित होने के कारण ही इसे क्या कहा जाता है? खंभों का वन कहा जाता है। इस मंदिर को कहा जाता है खंभों का वन। इस मंदिर को कहा जाता है खंभों का मंदिर। ये सारे इसी कारण नाम है, खंभों का मंदिर। इस मंदिर को कहा जाता है खंभों का वन कहा जाता है, खंभों का मंदिर कहा जाता है। इस मंदिर को कहा जाता है खंभों का अजायब घर, खंभों का अजायब घर। क्या कहा जाता है? खंभों का अजायब घर कहा जाता है। ये मंदिर समर्पित किसको है? तो सबसे इंपॉर्टेंट, ये मंदिर समर्पित है आदिनाथ को, आदिनाथ को। इसलिए इस मंदिर का एक और नाम है, इसे कहा जाता है आदिनाथ जैन मंदिर, आदिनाथ जैन मंदिर कहा जाता है। यह मंदिर दो शैलियों में है, यानी भूमि पर निर्मित होने के कारण भूमिज शैली का मंदिर माना गया है। कौन सी शैली का? भूमिज शैली का मंदिर माना गया है। इस मंदिर में चार प्रतिमाएं चार दिशाओं में और एक प्रतिमा मुख्य गर्भ में है, इस कारण इसको पंचायतन शैली का मंदिर भी माना गया है। तो इस मंदिर की जो शैली है वो पंचायतन शैली है, पंचायतन शैली। चार मूर्तियां चार दिशाओं में और एक मूर्ति मुख्य गर्भ में, इस कारण इसे क्या कहा जाता है? पंचायतन शैली का मंदिर कहा जाता है। इस मंदिर का उपनाम कवि मेह ने, देखिएगा कवि मेह या हम लिख सकते हैं कवि माघ ने, जिनका संबंध भीनमाल से, इस मंदिर को त्रिलोक दीपक प्रसाद मंदिर कहा है। इस मंदिर को क्या कहा? त्रिलोक दीपक प्रसाद मंदिर कहा है। तो इस मंदिर को त्रिलोक दीपक प्रसाद मंदिर, त्रिलोक दीपक प्रसाद किसने कहा? कवि मेह ने कहा है। और कवि विमल सूरी ने, कवि विमल सूरी ने इसे नलिनी गुल्म विमान की संज्ञा दी।
इस मंदिर को नलिनी गुल्म विमान की संज्ञा दी। तो कवि मैंने इसे क्या कहा? त्रिलोक दीपक प्रसाद मंदिर कहा है। और विमल सूरी ने इसे क्या कहा है? नलिनी गुल्म विमान कहा है। इस मंदिर के उपनाम की चर्चा करें तो खंभों का वन कहा जाता है, खंभों का अजयबगढ़ कहा जाता है, खंभों का मंदिर कहा जाता है और आदिनाथ जैन मंदिर कहा जाता है। आदिनाथ जैन मंदिर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये भगवान आदिनाथ को समर्पित है। इस मंदिर की वास्तुकला और स्थापत्य कला इतनी सर्वोत्कृष्ट है कि इस मंदिर का प्रत्येक खंभा अद्वितीय है। प्रत्येक खंभा अद्वितीय, प्रत्येक खंभा यूनिक है, अनोखा है, अलग है। कोई भी दो खंभे एक जैसे नहीं है। और आप इस खंभों की स्थापत्य कला इस प्रकार से है कि आप कहीं पर भी खड़े हो जाइए, मुख्य गर्भ में जो भगवान आदिनाथ की जो प्रतिमा है उस प्रतिमा के दर्शन हो जाते हैं और मध्य में कोई भी खंभा आड़े नहीं आता है। ये इस प्रमुख महत्व है किस मंदिर का? रणकपुर जैन मंदिर का। रणकपुर जैन मंदिर की दीवार पर एक प्रशस्ति लगी हुई है, उसे कहा जाता है रणकपुर जैन प्रशस्ति। रणकपुर जैन प्रशस्ति। जो रणकपुर जैन प्रशस्ति है यह राजस्थान की एकमात्र ऐसी प्रशस्ति है जो दो भाषाओं में लिखित है। नंबर एक नागरी भाषा और नंबर दो संस्कृत भाषा। राजस्थान की एकमात्र प्रशस्ति जो दो भाषाओं में रचित। इस प्रशस्ति के जो प्रशस्तिकार है वो देपाक है, जो इस मंदिर के वास्तुकार है। देपाक इस मंदिर, इस प्रशस्ति के प्रशस्तिकार है, जो संस्कृत भाषा और नागरी भाषा दो भाषाओं में। इस प्रशस्ति में सबसे महत्वपूर्ण मेवाड़ का प्रथम ताकतवर राजा काल भोज, जिसे कहा जाता बप्पा रावल। सभी इतिहासकारों ने काल भोज को ही बप्पा रावल कहा कि काल भोज और बप्पा रावल दोनों एक ही है, काल भोज और बप्पा रावल। लेकिन इस प्रशस्ति में काल भोज और बप्पा रावल को अलग अलग माना है या अलग अलग व्यक्ति माना गया है, अलग अलग व्यक्ति माना गया है। तो किसको कौन सी प्रशस्ति में काल भोज और बप्पा रावल को दो अलग अलग व्यक्ति माना गया है, तो उस प्रशस्ति का नाम क्या है? रणकपुर जैन प्रशस्ति। इस प्रशस्ति के प्रशस्तिकार है देपाक, जो दो भाषाओं में, नागरी भाषा में है और संस्कृत भाषा में है। तो ये जो महत्व था, ये महत्व कौन से मंदिर का? रणकपुर जैन मंदिर का था। देखिएगा पाली जिले का जो अगला मंदिर है उस अगले मंदिर का नाम है निम्बो के नाथ महादेव। देखिएगा निम्बो के निम्बो के नाथ महादेव, नाथ महादेव। याद रखिएगा दोस्तों, अधिकांश राजस्थान में जो जैन मंदिर बन रखे हैं वो पाली जिले में बने बने हुए हैं। निम्बो के नाथ महादेव, ये निम्बो के नाथ जो महादेव का मंदिर है ये फालना और सांडेराव, फालना वे सांडेराव, फालना वे सांडेराव मार्ग पर, मार्ग पर यह मंदिर बन रखा है, निम्बो के नाथ महादेव। इस मंदिर की विशेषता देखिएगा, ये जो मंदिर है ये मंदिर नाथ संप्रदाय का है। ये मंदिर कौन से संप्रदाय का है? ये मंदिर नाथ संप्रदाय का। इनको कहा जाता है निम्बो के नाथ, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? निम्बो के नाथ। नाथ में भी कई प्रकार के नाथ होते हैं, मानपंथी होते हैं, इसके अलावा बैरागपंथी होते हैं, एक निम्बपंथी भी नाथ होते हैं, उनका यह मंदिर बन रखा है। जो नाथ संप्रदाय होता है, इस नाथ संप्रदाय में भगवान शिव की पूजा की जाती है, अर्थात नाथ संप्रदाय शैव संप्रदाय है। और फालना सांडेराव मार्ग पर एक पहाड़ी पर यह मंदिर बना हुआ है, एक पहाड़ी की तलठी में यह मंदिर बना हुआ है। और यह मंदिर किस संप्रदाय का है? नाथ संप्रदाय का यह मंदिर है। इसके अलावा देखिएगा शालेश्वर मंदिर, पाली जिले में एक गांव है गुड्डा प्रताप सिंह गांव, और वहां पर यह मंदिर बन रखा है। मंदिर का नाम क्या है? शालेश्वर महादेव। जिस मंदिर के अंत में ईश्वर शब्द आए वो मंदिर किसका? भगवान शिव का। तो ये मंदिर देखिएगा, जिस गांव में बना हुआ उस गांव का नाम क्या? गुड्डा प्रताप सिंह गांव, गुड्डा प्रताप सिंह गांव। जो गांव का नाम है वो गांव का नाम क्या है? गुड्डा प्रताप सिंह गांव। गुड्डा प्रताप प्रताप सिंह गांव की गुफा में ये मंदिर है, गुफा में यहां पर मंदिर है। यहां पर ऐसा कहा जाता है कि पांडवों ने अज्ञातवास बिताया था, पांडवों की शरण स्थली। ये महादेव का जो मंदिर है ये पांडवों की शरण स्थली रही है। और यहां पर एक स्थान है जिसका नाम है भीमगोडा, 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 और इसका संबंध पांडवों से है, पांडवों से संबंध। जो भीमगोडा का संबंध है वो भीमगोडा का संबंध कहां से है, किससे है? पांडवों से भीमगोडा का संबंध है। इसके अलावा नाना के जैन मंदिर, नाना में एक नहीं अनेक मंदिर बन रखे हैं, नाना के जैन मंदिर। और इन मंदिरों के बारे में कहा जाता है लगभग आज से 2500 वर्ष पहले के ये मंदिर बन रखे हैं, महावीर स्वामी के काल के ये मंदिर बन रखे हैं नाना के। यहाँ पर एक मंदिर नहीं है बल्कि अनेक मंदिर है। और इन मंदिरों की विशेषता देखिएगा, यहां अनेक, यहां अनेक जैन मंदिर है, यहां अनेक जैन मंदिर है।
जो 2500 वर्ष पूर्व के हैं, 2500 वर्ष पूर्व के हैं। यहाँ पर जो भी मंदिर बन रखे हैं वो मंदिर 2500 वर्ष पूर्व के हैं, पूर्व के हैं। यहाँ पर जो प्रमुख मंदिर है, यानी यहाँ के जो मंदिर समर्पित है वो मंदिर समर्पित है महावीर स्वामी को। नाना के जो मंदिर है ये किसको समर्पित है? महावीर स्वामी को ये मंदिर समर्पित है। इन मंदिरों की विशेषता है, विशेषता ये है कि यहाँ पर महावीर स्वामी को जीवंत स्वामी कहा जाता है। महावीर स्वामी को यहाँ पर कौन सा स्वामी कहा जाता है? जीवंत स्वामी कहा जाता है। जीवंत स्वामी यहाँ पर महावीर स्वामी को कहा जाता है, महावीर स्वामी को कहा जाता है। तो यहाँ जीवंत महावीर किसको कहा जाता है? महावीर स्वामी को कहा जाता है। और जो नाना के जो जैन मंदिर है, ये नाना के जैन मंदिर जिस गांव में है उस गांव का नाम है नाना गांव। नाना गांव पाली में है और यहाँ पर अनेक जैन धर्म के मंदिर बन रखे हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये जो मंदिर है ये मंदिर महावीर स्वामी के काल में ही निर्मित है, यानी महावीर स्वामी के काल में ही इन मंदिरों का निर्माण हुआ था। और यहाँ महावीर स्वामी को क्या कहा जाता है? जीवंत स्वामी कहा जाता है। इसके अलावा पाली जिले में एक गांव है जिसका नाम है सादड़ी। देखिएगा, सादड़ी प्रतापगढ़ में भी है, सादड़ी पाली में भी है। बड़ी सादड़ी चित्तौड़गढ़ में है और छोटी सादड़ी प्रतापगढ़ में है। जो सादड़ी के सादड़ी है, ये सादड़ी में वराह अवतार मंदिर है। देखिएगा, सादड़ी में एक तो वराह अवतार, वराह अवतार मंदिर है। दूसरे यहां पर जो मंदिर है वो भगवान पार्श्वनाथ के मंदिर है, भगवान पार्श्वनाथ के मंदिर है। यहां जो मंदिर है वो भगवान पार्श्वनाथ के। इसके अलावा यहां पर एक दरगाह है जिसे खुदाबख्श बाबा की दरगाह कहा जाता है। खुदाबख्श बाबा की दरगाह, किसकी दरगाह? खुदाबख्श बाबा की दरगाह। जो खुदाबख्श बाबा की दरगाह है वो खुदाबख्श बाबा की दरगाह कहाँ है? सादड़ी में है। सादड़ी में वराह अवतार के मंदिर भी बन रखे हैं, भगवान पार्श्वनाथ के भी मंदिर बन रखे हैं और यहाँ पर खुदाबख्श बाबा की क्या है? दरगाह भी है। इसके अलावा पाली जिले की एक तहसील है जिसका नाम है बाली। पाली जिले की एक तहसील है जिसका नाम क्या है? बाली। ये बाली भी जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है और ये बाली जिस नदी के किनारे बसा हुआ है उस नदी का नाम है मिश्री नदी।
मिश्री नदी के किनारे। बाली किस नदी के किनारे है? मिश्री नदी के किनारे। यहां पर एक प्रमुख पशु पशु मेला लगता है, बाली पशु मेला, बाली पशु मेला। और जो बाली पशु मेला लग भरता है वो एक जनवरी से सात जनवरी तक, एक जनवरी से सात जनवरी तक आयोजित होता है बाली पशु मेला। एक जनवरी से सात जनवरी तक बढ़ता है ये मेला। इसके अलावा मीराबाई की जो तीर्थ स्थली है मीरागढ़, देखिएगा मीराबाई का जो जन्म हुआ है वो पाली जिले में हुआ है। पाली जिले में कुड़की ग्राम है, कुड़की गांव पाली जिले का एक गांव है जिसका नाम है कुड़की गांव। ये मीराबाई की जन्म स्थली है, इसको मीराबाई की जन्म स्थली कहा जाता है। मीराबाई का सन चौदह सौ अंठानवे में इसी गांव में जन्म हुआ, इसी गांव में क्या हुआ? जन्म हुआ था। कौन से गांव में? कुड़की गांव में। और कुड़की गांव में एक दुर्ग भी बन रखा है जिसका नाम है मीरागढ़ दुर्ग। तो याद रखना जो मीरागढ़ दुर्ग है, ये मीरागढ़ दुर्ग पाली जिले के कौन से गांव में? कुड़की गांव में मीराबाई का मंदिर है। और कुड़की गांव में मीराबाई का एक मंदिर बना हुआ है जिसे मीरा मंदिर भी कहा जाता है। और यहाँ पर जिन महलों में मीराबाई का जन्म हुआ था उस समय उन महलों का नाम मीरागढ़ नहीं था, लेकिन वर्तमान में इनका नाम क्या है? मीरागढ़ है। तो देखिएगा पाली जिले के क्या क्या है। एक तो निम्बो के नाथ महादेव, नाथ संप्रदाय का मंदिर बना हुआ है, फारना और सांडेराव मार्ग पर बना हुआ है। यहाँ पर नाथ संप्रदाय की जो शाखा है वो निम्बा शाखा है, इसलिए इन्हें निम्बो के नाथ कहा जाता है। शालेश्वर मंदिर, जो शालेश्वर मंदिर है ये गुडा प्रताप सिंह ग्राम की गुफा में है, पांडवों की शरण स्थली। याद ये रखना कि भीमगोडा कहां पर है? भीमगोडा पाली में, भीमगोडा पाली में। इनका संबंध कहां से है? इनका संबंध है किससे? पांडवों से इनका संबंध है। नाना के जैन मंदिर, यहाँ पर अनेक जैन मंदिर है और ये जो जैन मंदिर है यह महावीर स्वामी के काल के बने हुए हैं, आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व है। और यहाँ पर महावीर स्वामी को ये जितने भी मंदिर है महावीर स्वामी को समर्पित है। और यहाँ पर महावीर स्वामी को जीवंत स्वामी कहा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट, महावीर स्वामी को जीवंत स्वामी कहां पर कहा जाता है? नाना में कहा जाता है। कुड़की गांव, यहाँ पर मीरागढ़ दुर्ग है। मीराबाई का दो सौ अंठानवे ईस्वी में इसी गांव में जन्म हुआ था। और बाली, बाली मिश्री नदी के किनारे है। पाली जिले की एक तहसील है जिसका नाम है बाली। बाली पशु मेला एक जनवरी से लेकर सात जनवरी तक बढ़ता है। सादड़ी में खुदाबख्श बाबा की दरगाह पूछा जा, जा चुका है ये। राजस्थान में खुदाबख्श बाबा की दरगाह कहाँ है? सादड़ी में है। यहाँ वरा अवतार के मंदिर है और यहाँ पर भगवान पार्श्वनाथ के भी अनेक मंदिर है।
देखिएगा दोस्तों, अन्य तीर्थ स्थलों में पाली जिले का गांव है जिसका नाम है सिरियारी गांव। जो सिरियारी गांव है वहां पर जैन श्वेतांबर तेरा पंथ के जो प्रथम आचार्य थे आचार्य थे श्री भिक्षु, इनका निर्वाण इसी गांव में हुआ था। तो श्री भिक्षु की निर्वाण स्थली के रूप में इस सिरियानी या सिरियारी स्थान का जैन धर्म के श्वेतांबर पंथ के अंतर्गत एक विशेष प्रकार की मान्यता है, इसीलिए श्वेतांबर तेरापंथी संप्रदाय का एक तीर्थ स्थल है। तो सिरियारी गांव पाली जिले में है और सिरियारी गांव प्रसिद्ध किस लिए है? यहाँ पर श्वेतांबर तेरापंथी संप्रदाय का एक तीर्थ स्थल है और श्री भिक्षु जी का यहाँ पर निर्माण हुआ था। इसके अलावा राता महावीर मंदिर, जो राता महावीर है वो राता महावीर कहां पर है? पाली जिले में है राता महावीर। इसके अलावा मुछाला महावीर, वो भी घाणेराव पाली में है, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में। इसके अलावा देखिएगा चामुंडा माता का मंदिर, जो चामुंडा माता का मंदिर है इसे मरकंडी माता भी कहा जाता है। पाली जिले के कौन से कस्बे में? निमाज कस्बे में मरकंडी माता या चामुंडा माता, मां मात, मां काली की यहाँ पर प्रतिमा है। पाली जिले का एक नगर है सोजत। सोजत किस नदी के किनारे? सुकड़ी नदी के किनारे स्थित है। देखिएगा से से सोजत, से से सुकड़ी नदी के किनारे। और यहाँ पर सोजत का किला है और सोजत का किला कौन सी पहाड़ी पर है? नानी शिरडी, शिरडी पहाड़ी पर है। पाली जिले में सोजत का जो किला है सोजत में बना हुआ, वो जिस पहाड़ी पर स्थित है उस पहाड़ी का नाम क्या है? नानी शिरडी पहाड़ी। पाली जिले के सोजत शहर में पीर मस्तान की दरगाह भी है। तो ये भी एग्जाम में प्रश्न पूछ रखा है, राजस्थान में पीर मस्तान की दरगाह कहां पर है? और पाली राजस्थान में सोजत जो पाली नगर का, पाली जिले का एक नगर है, राजस्थान में किसके लिए प्रसिद्ध है? मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है। तो ये दोस्तों हमने पाली जिले के बारे में अध्ययन किया। आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और उत्कर्ष के प्रति आप अपना प्रेम बना कर रखिएगा। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलते हैं हम एक नए जिले के साथ।
Click on the subscribe button to subscribe to our channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Download Utkarsh Classes Jodhpur app from the Play Store for more PDF materials, online classroom programs and attractive combos.